श्री भक्तमाल में श्री पीपा जी ठ प्रसंग दुराचारी भगवत विमुखों को संत भाव प्रदान करना। अब जब राजा का अंतःकरण पवित्र हो गया, तब श्री पीपा जी ने उसे अनन्य भक्ति का उपदेश दिया। एक दिन एक साधु रूपधारी दुराचारी श्री पीपा जी के पास आकर के बोला, आप अपनी स्त्री को मुझे एक रात के लिए दे दें। आपने कहा, ले जाओ। उसने सीता सहचरी से कहा, आप मेरे संग दौड़ कर चलो। आज्ञा के अनुसार ये उसके साथ दौड़ती हुई चलने लगी, परंतु दौड़ते दौड़ते सारी रात बीत गई, फिर भी उसका घर नहीं आया। प्रातःकाल हो गया, ये बैठ गई और बोली कि अब मैं आपके साथ एक पग भी नहीं चल सकती, क्योंकि मेरे स्वामी जी की ये आज्ञा थी कि इनके साथ एक रात रहना। सो वह रात बीत गई। उसने सोचा कि थक गई हूँ, अतः पालकियाँ गाड़ी ले आऊँ, उसे बिठा कर ले चलूं। वह गाँव में गया तो घर घर में श्री सीता सहचरी के दर्शन हुए। तब उसकी आँखें खुल गई। वही आकर के बोला, माता जी चलो, आपको स्वामी जी के पास पहुंचाएँ। आश्रम में आकर के वह श्री पीपा जी के और श्री सीता सहचरी जी के पैरों में गिर पड़ा। उसके मन से काम वासना दूर हो गई और संत भगवंत की भक्ति में दृढ़ भाव हो गया। एक बार चार कामी कुटिल दुष्टों ने सुंदर माला तिलक आदि धारण कर लिया और श्री पीपा जी के निकट आकर के बड़ी नम्रता से बोले, आप सच्चे संत सेवी हैं। आप स्त्री, आप अपनी स्त्री हमें दे दीजिए। श्री पीपा जी ने उन्हें काम भाव से व्याकुल होकर प्रतीक्षा करते देखा तो कहा, आप लोग कोठे पे जाइए। जैसे ही ये लोग कोठे के द्वार पर गए, वैसे ही एक सिंगनी इन सब के ऊपर इन्हें फाड़ डालने के लिए झपटी। अंत उसने साधु वेश जान करके फाड़ा नहीं। वे चारों भयभीत होकर के भागे और श्री पीपा जी से नाराज होकर के बोले, तुमने तो वहां हम लोगों को मरवाने के लिए सिंगनी बिठा रखी है, तुम साधु नहीं दुष्ट मालूम पड़ते हो। हंस कर करके आपने कहा, आप लोग अपने हृदय को कुत्सित भावनाओं को देखिए, अन अधिकार भोग भावना ही सिंगनी है।
सद्भाव से पुनः जाकर देखिए। उन लोगों ने फिर जाकर के देखा तो सीता सहचरी जी विराजमान हैं। वे सब चरणों में पड़ करके रोने एवं अपराध क्षमा करने की प्रार्थना करने लगे। श्री पीपा जी की बात को सत्य मान करके वे सब उनके शिष्य बन गए। श्री प्रियादास जी ने उक्त घटनाओं का अपने कविताओं में इस प्रकार वर्णन किया है कि उपदेश नृप हृदय में प्रवेश कियो, लियो वही पन आप आए निज धाम है। बोलियो एक नाम साधु एक निसी देहु तिया, लेहूं कहीं भागो संग भागी सीता बाम है। प्रात भये चले नाही, रैन ही की आज्ञा प्रभु चलियो, हारी आगे घर घर देखो ग्राम है। आयो वाही थोर चलो माता पहुँचाए आयो, आए गहे पाँव भाव भ्यो गयो काम है। विषय कुटिल चारी साधु भेष लियो धारी, कीनी मनोहारी कही तिया निज दीजिए। करी के सिंगार सीता कोठे मांझ बैठी जाए, चाहे मग आतुर हुए आजू जाहू लीजिए। गे जब द्वार उठी नाहरी सुफारी को फारे, नहीं बानो जानी आए अति खीजिए। अपनो विचारो हियो कियो भोग भावना को, मानी साच भय शिष्य प्रभु मति दीजिए। श्री भक्तमाल में प्रसंग ड ग्वालिन को शिष्य बनाना। श्री पीपा जी के यहाँ विराजमान साधु संतों ने एक दिन दही पाने की इच्छा प्रकट की कि आज तो श्री रघुनाथ जी का दही भोग आरोगने का मन है। उसी समय एक ग्वालिन दही बेचती हुई उधर आई। इससे ये जाना गया कि भगवान अपने भक्तों के मनोरथ पूर्ण करते हैं। श्री पीपा जी ने दही का मूल्य पूछा तो उस ग्वालिन ने तीन आना बताया, परंतु उस समय श्री पीपा जी के पास एक भी पैसा नहीं था। उन्होंने उससे कहा, तू दही दे दे, पैसे अभी नहीं है, आज जो भी कुछ भेंट में आ जाएगा वही तुझको मिल जाएगा। यदि कुछ नहीं आया तो तुम्हारा दही ही भेंट समझा जाएगा। ग्वालिन ने स्वीकार कर दिया। दही का भोग लगा। साधुओं ने शक्कर मिला करके भोग लगाया और बड़े प्रेम से दही पिया। उसी समय श्री पीपा जी का एक शिष्य आया।
और उसने एक मोती माला के समेत बहुत सा धन भेंट किया। इन्होंने मोती माला और संपूर्ण धन ग्वालन को दे दिया। वह उस धन को घर लाई, उसमें से कुछ थोड़ा अपने पास रखा, शेष को भक्त भगवंत सेवा में खर्च करके श्री पीपा जी की शिष्या बन गई। ऐसे ही अनेक विध चरित्र थे पीपा जी के। श्री प्रियादास जी महाराज ने इस घटना का अपने कविता में इस प्रकार वर्णन किया है। गुजरी को धन दियो, पियो दही संतनी ने, भ्रमण को भक्त कियो, देवी दीनी कारी के। तेली को जीवायो, भैंस चोरी नीपे फेरी ले आयो, गाड़ी भरी आयो, तन पाँच ठोर जारी के। कागद ले कोरो, करियो बनिया को शोक हरियो, भरियो घर त्यागी, डारी हत्या हूँ उतारी के। राजा को ओ शेर भई, संत को जो विभो दई, लई चिट्ठी मानी गे श्री रंग उदारी के। श्री भक्तमाल में ढ प्रसंग श्री रंगदास को भक्ति का मर्म समझाना। एक बार श्री पीपा जी श्री अनंतानंद स्वामी के शिष्य श्री रंग जी के यहाँ पहुँचे। उस समय वे भगवान जी का मानसी पूजन कर रहे थे। श्री पीपा जी उनकी पौर पर बैठे रहे। श्री रंग जी मानसी पूजा में भगवान जी का श्रृंगार कर रहे थे। पहले मुकुट धारण करा करके तब फूलों की माला पहना रहे थे। वह किंचित छोटी होने से मुकुट में अटक रही थी। उनकी समझने, समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे पहनाऊं। श्री पीपा जी का मानसी सेवा में प्रवेश था, अतः बाहर से ही कहा कि गांठ खोल करके धारण करा दीजिए। श्री रंग जी ने ऐसा ही किया। फिर तुरंत ही विस्मित होकर के आँख खोल करके इधर उधर देखने लगे कि किसने इतनी गुप्त भावना को प्रत्यक्ष देख करके मुझे उपाय बताया है। जब वहाँ कोई नहीं दिखाई पड़ा तो उत्सुकतावश बाहर आए। परम तेजों में दिव्य भाव प्रसन्न मुख श्री पीपा जी को देख करके श्री रंगनाथ जी ने पूछा, आप कौन हैं? कृपा करके अपना नाम बताइए। तो श्री पीपा जी ने मुस्कुरा करके कहा, संतों से इस प्रकार कुछ पूछने की विधि नहीं है।
ये सुनकर के श्री रंग जी बड़े लज्जित हुए और समझ गए कि ये कोई परम ज्ञानवान सिद्ध पुरुष है। अतः गीतोक्त विधि से पुनः परिचय पूछा। जब श्री पीपा जी ने अपना नाम ग्राम बताया तो सुनते ही वह इनके श्री चरण श्री चरण कमलों में लोट पोट हो गए। इसके बाद वे हाथ जोड़ करके वहीं विनम्रता पूर्वक बोले, प्रभु, मेरा मन तो ये था कि जब आप आएँगे तो मैं गाजे बाजे के साथ चल करके आपकी आगवानी करूँगा। परंतु आप तो बिना किसी पूर्व सूचना के एकदम द्वार पर ही आ गए। आप कृपा करके बाग में पधारें, मैं आपकी अगवानी करने चलूँगा। श्री पीपाजी ने कहा, अरे भाई, अब तो हम घर पर आ ही गए, अब अगवानी की क्या ज़रूरत रह गई? उन्होंने कहा, फिर तो महाराज मेरी अभिलाषा पूर्ण नहीं रह जाएगी। अंत में उनके प्रेम से हार करके श्री पीपा जी घर से एक कोस दूर बाग में जाकर विराजे। श्री रंग जी खूब बाजे बजवाते हुए, मोहरें लुटाते हुए, प्रेम उन्मत्त होकर के नृत्य गान करते हुए पालकी लेकर के इनको लिवाने चले। श्री पीपा जी ने कहा कि पालकी पर तो हमारे श्री सदगुरुदेव श्री स्वामी रामानंदाचार्य जी चलते हैं, भला मैं पालकी पर कैसे कल चल सकता हूँ? यदि आपका ऐसा ही भाव है तो श्री स्वामी जी की छवि को पालकी पर पधरा करके ले चलें, मैं पैदल चलूँगा। ऐसा ही हुआ। श्री पीपा जी उनके प्रेम को देख करके एक महीने तक उनके घर रहे। श्री पीपा जी सत्संग से संपूर्ण गाँव श्री राम रंग में रंग गया। इसी प्रकार आपने दो स्त्रियों का भक्ति का चेत कराया, ब्राह्मण कन्या का विवाह कराया इत्यादि विविध चरित्रों को प्रदर्शित करके पीपा जी ने भक्ति का विस्तार किया। उनके उदार चरित्र का महान विस्तार है। उपयुक्त घटनाओं का श्री प्रियादास जी महाराज ने अपने कवित में इस प्रकार वर्णन किया है। श्री रंग के चेत धरियो, तिया ही भाव भरियो, ब्राह्मण को शोक हरियो, राजा पे पुजाई के। चंदवा बुझाई दियो, तेली कोले बैल दियो, दियो पुनि घर मांझ भयो सुख आए के। बड़ोई अकाल परियो, जीव दुख दूरी करियो, परियो भूमि गर्भ धन पायो, दे लुटाए के। अति विस्तार लियो कियो, हे विचार ये सुने, एक बार फेरी भूले नहीं गाए के।